वेलकम बैक दोस्तों, saggy3dm में आपका स्वागत है। एंड uh, इसके अंदर आज के वीडियो में मैं आपको जो सारी चीज़ें हैं, मतलब पैटर्न्स के बारे में, मतलब जो saggy3dm के जो पैटर्न के tools बनाए मैंने, उसके बारे में मैं आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। installation से लेके जितने भी मैंने अभी तक tools डेवलप किए हैं वो किस तरीके से यूज़ करने चाहिए, तो मैं उसका एक पूरा एक वीडियो भी बनाऊंगा और कुछ पार्ट्स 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 में भी वीडियोस आएंगे आपके पास में, ताकि आपको ईजी हो जाएगा कि किस तरीके से tools को यूज़ करना है, किस तरीके से काम करता है और क्या चीज़ें ज़रूरी है। तो सबसे पहले आपके पास में, मतलब मैंने जो टूल डेवलप किया हुआ है, तो वो टूल जो है वो मैंने rhino 7 में डेवलप किया हुआ है। एंड, uh, आपको rhino 7 आपके पास होना चाहिए, लेटेस्ट वर्जन होना चाहिए, बेस्ट है, मतलब, uh, 7.18, मतलब एस आर एटीन या उससे प्लस हो तो बेस्ट है। ये कुछ tools जो है वो rhino 6 पे चलते हैं, कुछ tools नहीं चलते हैं, तो मैंने टेस्ट नहीं किया हुआ है, लेकिन कुछ फ्रेंड्स ने या जिनसे मैंने टेस्टिंग के लिए दिया था तो उन्होंने कहा है कि कुछ tools चल रहे हैं, कुछ tools नहीं चल रहे, तो मुझे भी कंफर्म नहीं है कि कौन से और कौन से नहीं। सो, आप लोग टेस्ट करके देख लीजिए। एंड, uh, कुछ plugins ऐसे हैं इसके अंदर या कुछ प्रोग्रामिंग्स ऐसी हैं जो, uh, rhino 6 के कंपेटेबल नहीं है, तो वो tools नहीं चलेंगे। सो प्लीज़ ये मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ कि ये rhino 7 के लिए मैंने डेवलप किया है और rhino 7 में मैंने पूरी तरीके से खुद टेस्ट किया हुआ है और मैं आप लोगों को अभी करके दिखाने वाला हूँ। तो ये फर्स्ट पॉइंट हो गया। सेकंड पॉइंट, ये मैट्रिक्स और rhino 5 पे बिल्कुल नहीं चलेगा, ध्यान से सुन लीजिए प्लीज़, कमेंट में या TELEGRAM पे मैसेज पे मत पूछिए। rhino 6, मैट्रिक्स 7 जो भी है मैं आपको बता चुका हूँ, मैं लिख चुका हूँ, सारी चीज़ें डिटेल में दे चुका हूँ, लेकिन फिर भी लोग पढ़ते नहीं हैं एंड पूछ लेते हैं। तो प्लीज़ आप पहले से ध्यान रखिए इस चीज़ का कि ये rhino 7 के लिए है एंड ये rhino 6 के लिए भी है, लेकिन rhino 6 पे मे बी 50-50 चांसेस हैं, ठीक है। एंड rhino 5 के लिए तो बिल्कुल नहीं है। ओके, सो लेट्स स्टार्ट करते हैं हम लोग। इसके अंदर पहले तो आपको एक फाइल मिलेगी, टूल फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपको कोई चार्ज नहीं लगेगा। अगर आपको लग रहा है कि आपको मुझे सपोर्ट करना चाहिए या कुछ करना चाहिए तो आप मेरे youtube चैनल पे जाके आप ज्वाइन कर लीजिए। सो, um, इसके अंदर आपको एक फाइल मिलेगी, तो आपको पहले जितने भी rhino के विंडोज़ हैं वो सारे के सारे आपको बंद करने पड़ेंगे, मतलब क्लोज करने पड़ेंगे, ठीक है।
फिर उसके बाद आपको जो टूल मिला हुआ है इस पर आपको डबल क्लिक करना है और आपको एडमिनिस्ट्रेशन के आ, मतलब एडमिनिस्ट्रेटिव राइट्स के लिए पूछेगा तो आपको यस करना है। ओके एंड यहाँ पे पासवर्ड डालना है saggy3dm। Saggy3dm में एस कैपिटल है। ओके एंड आपको नेक्स्ट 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 करने इंस्टॉल करना है। ओके जब आपका इंस्टॉल हो जाएगा, क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है तो मैं फिर से ओवरराइट नहीं करना चाहता हूँ। सो ये इंस्टॉल होने के बाद में, ये इंस्टॉल होने के बाद में अगर आपके पास यहाँ पे टूल बार नहीं आता और आप फर्स्ट टाइम कर रहे हो, मान लीजिए आप फर्स्ट टाइम कर रहे हो, तो आपको ऑप्शन में जाना है, ऑप्शन में टाइप करना है एंड यहाँ पर टूल बार्स में जाना है, फाइल में जाना है, ओपन करना है एंड आपको सी ड्राइव के अंदर आपके पास saggy3dm का एक फोल्डर होगा, इस फोल्डर के अंदर जाना है एंड यहाँ पर टूल बार्स में जाना है हमें। और यहाँ पर आपके पास में दो टूल बार हो सकते हैं, मे बी एक टूल बार हो या दो टूल बार हो। तो आप पहले एक टूल बार जो saggy3dm dot R U I या saggy3dm only लिखा होगा होगा तो उस टूल बार को आपको सिलेक्ट करना है, ध्यान रखिए, ठीक है। एंड ओपन करना है। ओपन करने के बाद में आपके पास में यहाँ पर saggy3dm का एक टूल बार आएगा और यहाँ पर अलग अलग टूल बार्स आएंगे। तो यहाँ पे पैटर्न ऑन होना चाहिए, बाय डिफॉल्ट ऑन होगा, हंड्रेड परसेंट होगा, लेकिन मे बी कुछ रीज़न की वजह से, कुछ ग्लिच की वजह से यहाँ पर नहीं होगा, तो यहाँ पे पैटर्न वाला ऑन कर लीजिए। ये ऑन करोगे तो आपका साइड में ये टूल बार, आपका ये जो तीन tools है ये दिख जाएंगे आपको। ये मैं ओके कर देता हूँ मैं अभी, इस तरीके से आपके पास ये आएगा। ओके एंड मैंने अभी काफ़ी कुछ अपडेट किया इसके अंदर, जैसे कि मैंने 2D के tools में तीन tools हैं यहाँ पर, जाली के पैटर्न्स के यहाँ पर मैंने चार पैटर्न्स डाल दिए, 3D ज्योमेट्री टेक्सचर्स वगैरह डाल दिए हैं और एक कस्टम पैटर्न का एक टूल डाला हुआ है, ठीक है। ओके सो अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। जब ये हो गया आपका, फिर आपको क्या करना है, आपको rhino को क्लोज करना है ताकि आपकी setting जो है, ये जो टूल बार इंपोर्ट किया ये सब rhino में सेव हो जाए, और फिर ओपन करना है, रीलॉन्च करना है, मतलब rhino से उनको क्लोज करना है, फिर ओपन करना है, ठीक है। तो आपका आपका हमेशा टूल बार यहाँ पे दिखता रहेगा। ओके अब आते हैं हमारे पैटर्न्स के ऊपर। तो सबसे पहले तो देखिए, पहला वाला जो क्लिक करता हूँ तो फर्स्ट रेड वन जो है, रेड वन जो है पैटर्न, सिंपल पैटर्न वन, <coughs> उस पर मैं क्लिक करता हूँ।
तो देखिए पहले तो ग्रास हॉपर ओपन होगा और एक विंडो ओपन हो जाएगी। ओके, और यहाँ पर देखिए यहाँ पे अलग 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 पैटर्न्स आपके पास आ रहे हैं। अब ये पैटर्न्स आपको 2D में मिलेंगे। ओके, 2D curves flat, देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए पूरा फ्लैट है, ठीक है। और जब अपन ग्रास हॉपर में, ये ग्रास हॉपर के बेस जो tools होते हैं इसके अंदर जब भी हम लोग काम करते हैं तो आपको कोई भी ज्योमेट्री यहाँ पे सिलेक्ट करके ऐसे नहीं मिलेगी, आपको डिस्प्ले होगी, ओनली डिस्प्ले होगी। एंड यहाँ पर आपको ग्रिड्स है, जो ग्रीन कलर के, सॉरी येलो कलर के जो ग्रिड्स दिख रहे हैं आपको, ये ग्रिड्स है एंड ब्लू कलर के हैं ये आपके पैटर्न्स है। तो ये अलग-अलग पैटर्न्स के ऊपर वर्क होता है इस तरीके से। अब देखिए ये ग्रिड्स अलग-अलग है, तो यहाँ पर मैंने ग्रिड्स की इमेजेस रखी हुई हैं, तो आपको ईजिली आइडेंटिफाई करने में ईजी हो जाएगा। तो देखिए ये देखिए ग्रीन, ठीक है। यहाँ पर मैंने, अगर आपको ये पैटर्न्स नहीं दिखना है, दिखाना है, तो ये देखो हाइड शो पैटर्न्स यहाँ पर मैंने रखा हुआ है, तो शो हाइड पैटर्न्स पे यहाँ पे ऑफ कर देता हूँ, तो देखिए ग्रिड्स दिखेंगी। और मैं एरो की से one two number three number four number, इस तरीके से अलग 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 ग्रिड्स ऑलरेडी इसके अंदर अवेलेबल है। ये Parakeet का जो plugin है ग्रासहॉपर का, उसके ऊपर ये डिपेंड है, तो उनके लिए थैंक यू. एंड इसमें ऐसे टोटल बारह हैं, इसमें कुछ जो है वो मैंने अपने हिसाब से बनाए हुए हैं ग्रिड्स, एंड कुछ उनकी तरफ से लिए हुए, मतलब मिक्स में है, ताकि आप लोगों को सारी चीज़ें एक ही जगह पे और अच्छी तरीके से मिले। ओके, एंड यहाँ पर ग्रिड्स में जैसे मान लेते हैं हम लोग यहाँ पर थर्ड नंबर का ग्रिड लेते हैं, तो ये देखिए इस तरीके से आ रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए एक स्क्वायर है, ओके मैं दिखा देता हूँ मैं आपको। तो देखिए यहाँ पर देखिए एक स्क्वायर है और इसके अराउंड इसके अराउंड ट्रायंगल्स है, देख रहे हो आप, ये देखिए ये ट्रायंगल्स बन रहे हैं, देख रहे हो आप, ये ट्रायंगल्स इस तरीके से ग्रिड्स बन रही है। फिर ये इस तरीके से अपारा मतलब ग्रिड्स बन रहे हैं ये वाले चीज़ें। तो इस तरीके से ये अलग अलग ग्रिड्स अलग अलग जगह पे मतलब रोटेट हो रहे हैं या मतलब प्ले हो रहे हैं। देखिए ये देखिए ये देखिए, तो ये हेक्सागोन है, हेक्सागोन के अराउंड ट्रायंगल्स है, देख रहे हो आप। तो इस तरीके से ये ग्रिड्स है, ताकि ग्रिड्स एक बार समझ गए आप तो आपको इजीली हो जाएगा। ये ट्वेल्व नंबर है, ये जो है ये सर्कुलर ग्रिड है, ठीक है, ये सर्कल है देखिए, ठीक है। एंड इलेवेंथ नंबर है वो हेक्सागोनल ग्रिड है, जैसे हनीकॉम जैसा होता है उस तरीके से। अब इसके अंदर आप देखिए पैटर्न को स्केल मतलब छोटा बड़ा करना है तो आपको यहाँ से आप छोटा या बड़ा कर सकते हो, इसमें ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, ये स्केल है मतलब आप ये बाद में भी कर सकते हो, ठीक है। एंड ये एक्स और वाई मतलब ये ऐसे एक्स में कितने चाहिए, मतलब ये होगा एक्स आपका, um, ये होगा एक्स एक्स होगा और ये होगा आपका वाई, ठीक है। तो ये इस तरीके से वर्किंग करेगा आपका, ठीक है। <coughs> तो यहाँ पे देखिए मैं सिक्स है तो ये देखिए ये बढ़ते जा रहा है एंड ये कम होते जा रहा है और ये वाई में भी बढ़ते जा रहा है, ये कम होते जाएगा। इस तरीके से आप यहाँ पर प्ले कर सकते हो, ठीक है। ओके ओके, जब आप फर्स्ट टाइम ओपन करोगे तो आपको ये बटन नहीं दिखेगा, तो आप क्या कीजिए यहाँ से, जैसे मैं अभी ये क्लोज करता हूँ एंड, uh, मैं इसके अंदर फर्स्ट वाला टूल लेता हूँ, तो देखिए यहाँ पे ये बटन नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो आप यहाँ से एक बार कोई भी कीजिए तो अपने आप ये दिख जाएगा। I don't know ये कुछ बग है, लेकिन ये मैं फ्यूचर में सॉल्व करूँगा, लेकिन इससे कोई प्रॉब्लम आई थिंक नहीं है किसी को। सेकेंड नंबर पे आते हैं हम लोग, ये वाला, ठीक है। <clears throat> अब इसके अंदर देखिए मैं ये पैटर्न्स को हाइड करता हूँ, तो ये आप समझ चुके हैं। अगर आपको ये येलो कलर की लाइन जो है, ये मतलब ग्रिड्स, ये, ये भी एक अपने आप में जाली है, तो अगर ये अगर जाली आपको चाहिए तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे बेक कर सकते हो। बेक करने के बाद में ये देखिए, ठीक है, ये आपके पास आ गई है। अभी देखिए सिलेक्ट हो रहा है, यहाँ पे गमबॉल भी आ गया है, ये देखिए ये हमारे पास आ गई है, ठीक है। इसको मैं क्लोज करता हूँ तो देखिए ये हमारे पास में आ चुका है और इसकी एक बाय डिफ़ॉल्ट एक लेयर बन जाएगी यहाँ पे पैटर्न ग्रीड करके, और इसका कलर आएगा। आपको अगर कलर अलग देना है तो you can do whatever you want, okay. So इसके ऊपर आपको पाइप देना है तो आप पाइप दे सकते हो। देखिए जैसे मैं डायमीटर वन का है, जो भी है, मतलब हम लोग दे देते हैं एक बार के लिए। लेट्स सी, देख सकते हो यहाँ पर अभी हमारे पास आ चुका है ये, ठीक है। तो इस तरीके से आप कर सकते हो, मतलब आपके आ, मतलब आप इजीली इसको मैनिपुलेट बाद में भी कर सकते हो। अब ये फिर से मेरी कमांड रन हो गई है, एस्केप कर देते हैं हम लोग and control A delete, okay, ठीक है। तो ये हो गया ग्रिड का। लेकिन इसी के अंदर ही देखिए, अगर आप देखोगे तो अगर मैं इसी के अंदर ही अगर मैं पैटर्न सेकंड नंबर ले लेता हूँ मैं, ये second number, third number, okay, fourth, no fourth complicated है, fifth, sixth, okay, sixth, seventh, okay, जो भी आप लेना है आप ले सकते हो, बहुत इजीली आप कर सकते हो। और इसके अंदर, इसके बाद में ये आप पैटर्न्स कर सकते हो, ये आप अच्छे से समझ गए। अब आते हैं पैटर्न के सिलेक्शन में। अब पैटर्न्स में मैंने अराउंड 14 पैटर्न्स डाले हुए हैं, मतलब ये कोई भी ग्रिड हो उस ग्रिड में ये पैटर्न्स फिक्स हो जाएंगे। देखिए जैसे ये स्वस्तिक, काइंड ऑफ स्वस्तिक या मतलब इस तरीके से, अगर ये स्क्वायर वाला लोगे आप, मतलब मैं अगर मैं लूँ tenth number I think, yes, ये देखिए, तो ये देखिए स्वस्तिक जैसा, मतलब उल्टा स्वस्तिक है, उस तरीके से बना हुआ है ये। एंड ये प्ले विथ पैटर्न है, यहाँ पर अगर आप प्ले करोगे तो देखिए इस तरीके से प्ले होगा। ये सब पैराकीट के plugins में अवेलेबल है और मैंने सिर्फ इसको यहाँ पर इम्प्लीमेंट करके आपको आपके लिए ईजी किया है, ठीक है। एंड यहाँ पर आप फिलेट दे सकते हो, फिलेट जितना पॉसिबल है उतना ही होगा, बहुत ज़्यादा नहीं होगा। अगर मतलब बड़ा हो, सबसे छोटा फिलेट होगा वहीं पे आके ख़त्म हो जाएगा। ये देखिए, अब देखिए इससे ज़्यादा नहीं हो सकता फिलेट, तो वहीं पे रुक जाएगा, इसके आगे होगा नहीं, ठीक है। यहाँ पर और आप इसको प्ले करोगे, जैसे मान लो आपने ज़बरदस्ती दे भी दिया, तो आप क्या करोगे, प्ले करोगे ना पैटर्न को, तो फिलेट आपका उतना उस तरीके से बढ़ता जाएगा। ये देखिए, ये देखिए, और कहीं कहीं फिलेट फेल होने के चांसेस भी हैं, जैसे कि अभी यहाँ पर थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा है, ये देख सकते हो आप, ठीक है। तो इसको आपको थोड़ा सा एडजस्ट करके या कॉम्प्रोमाइज़ करके चलना होगा, ठीक है। ओके, इस तरीके से आने के बाद में ऑफसेट डिस्टेंस, ये रेफरेंस के लिए, जस्ट फॉर रेफरेंस, मतलब आप समझ लीजिए कि आपको ऐसा लग रहा है कि मुझे आपको पॉइंट सिक्स एम एम का पाइप मारने के बाद में आपकी कितनी जगह बचती है बीच में, ये आपको देखना है। तो मैं एक बार हाइड ग्रिड कर देता हूँ, ग्रिड्स को मैंने हाइड कर दिया ताकि ये अच्छे से दिखे। एंड यहाँ पर मैं डबल क्लिक करता हूँ, ये जो बार है ना, इस बार पे डबल क्लिक करना है। एंड मैं देता हूँ ज़ीरो पॉइंट सिक्स, ठीक है। लेकिन अभी दिख नहीं रहा, लेकिन यहाँ पर शो हाइड ऑफसेट है ना, यहाँ पर इसको आपको ऑन करना होगा। तो देखिए, देख रहे हो, तो मतलब ये जो ऑरेंज कलर का या रेड कलर का जो लाइंस दिख रही है, इसके बीच में जितनी भी लाइंस है ये आपकी फिलिग्री होगी और ये मेटल होगा आपका पाइप। अगर आप करोगे तो ये पॉइंट सिक्स का पाइप करोगे तो इसके अंदर ये आएगा। ओके, अगर आपको लग रहा है कि नहीं मुझे थोड़ा सा और जगह चाहिए या कुछ मतलब करना है, तो आप यहाँ से पैटर्न को स्केल कर सकते हो, थोड़ी ज़्यादा जगह मिलेगी आपको, ये देख सकते हो, ठीक है। इस तरीके से आप वर्किंग कर सकते हो, ठीक है। तो ये इस तरीके से वर्क करेगा। अब इसको इम्प्लीमेंट कैसे करें, किसी भी चीज़ के ऊपर इम्प्लीमेंट कैसे करें, यहाँ पे बहुत सारे अलग-अलग पैटर्न है, मतलब आप जस्ट दिखाता हूँ मैं, देखिए ये इस तरीके का है, ये अलग-अलग पैटर्न्स है, ठीक है। कुछ पैटर्न्स है, जैसे ये पैटर्न्स है, ये आप लोग इसकी जाली नहीं बना सकते क्योंकि ये कनेक्टेड ही नहीं एक दूसरे के साथ में, तो उस टाइम पे आपको <clears throat> ये ग्रिड्स काम में आ जाएंगे आपके। जैसे कि मान लेते हैं मैं ये वाली ग्रिड लेता हूँ मैं, तो इस ग्रिड में आप इसको ईजीली ले सकते हो। मैं पैटर्न ऑफसेट को हाइड कर देता हूँ, ये देखिए आप बैक ग्रिड कर लीजिए एंड बैक मिडल कर्व कर लीजिए एंड इसको क्लोज कर देता हूँ मैं। तो देखिए अब ये दोनों चीज़ें आप यूज़ कर सकते हो, इसके ऊपर पाइप करके आप इसको एज अ फिलिग्री यूज़ कर सकते हो, ठीक है। अब मुझे फिलिग्री बनानी है किसी भी चीज़ पे, तो मेरे पास एक बना हुआ है, तो देखिए ये मेरे पास एक सरफेस बना हुआ है, तो इसको मैं क्या करता हूँ, क्रिएट यूवी कर्व करता हूँ, क्रिएट UV curve, right click, देखिए ये मेरा इतने एरिया में पैटर्न्स में डाल सकता हूँ या डालना चाहता हूँ, मान लेते हैं एक बार, ठीक है। तो अब मैं क्या करूँगा, इसी के अंदर से ये पैटर्न ले लेता हूँ मैं, ठीक है। अब ये पैटर्न्स अभी आपको छोटा बड़ा जो भी करना है आप कर सकते हो यहाँ से। तो मैं अभी यहाँ से अलग अलग पैटर्न ले लेता हूँ, ये वाला। अब मुझे देखिए, मुझे इधर ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, इधर ज़्यादा ज़रूरत है, राइट। तो मैं वाई में नहीं एक्स में बढ़ाऊँगा, ठीक है। एंड वाई में कम करना है, नहीं करोगे तो भी चलेगा, हम लोग बाद में भी कम कर सकते हैं, ठीक है, बस ओके। अभी आपको क्या चाहिए इसके अंदर, तो मुझे आपको समझ लीजिए दोनों चाहिए, जस्ट एग्जांपल के लिए दोनों चाहिए। तो आप क्या कर सकते हो, back grid and back middle का, ओके। आगे इसको क्लोज कर दीजिए, ओके। एक बार के लिए मैं इसको कॉपी करके साइड में रखता हूँ, इसको हाइड कर देता हूँ, ओरिजिनल जैसा है वैसा रहने देते हैं। अब देखिए यहाँ पर अनग्रुप करना पड़ेगा, लेकिन अनग्रुप ऐसे कीजिए, अनग्रुप, ठीक है, सब टुकड़े अलग अलग हो गए। अब आप सिलेक्ट कलर, सॉरी ये same colour, select colour, group कर लिया, और ये सारा अपने आप में एक ग्रुप है ही, ठीक है, गुड, ओके। अब आपके इसके अंदर, इस लाइन के अंदर आपको फिक्स करना है, इस लाइन के अंदर आपको फिक्स करना है। मैं इसका कलर चेंज कर देता हूँ, ओके, थोड़ा इजी हो जाएगा, राइट। ब्राउन कर देता हूँ मैं, यस, ठीक है। इस ग्रीन कलर में मुझे करना है, एक मिनट, ये ग्रीन कलर को भी अनग्रुप कर देता हूँ मैं। अब आप इसकी जाली जो है इसके अंदर आप इस तरीके से फिक्स कर सकते हो, ठीक है। अब आपको मतलब सिमेट्रिक, मतलब परफेक्टली जाली चाहिए तो आप देखिए ये इस तरीके से यहाँ आ रहा है, और सेम लाइन में अगर आप यहाँ पर देख सकते हो तो आप ढूंढने की कोशिश कीजिए, इजीली मिल जाएगा। तो देखो यहाँ पर आ रहा है, देख रहे हो आप, यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, इसको मैं मूव करके एक बार दूर रखते हैं ताकि स्नैपिंग का इजी हो जाएगा। ये मिड मिड ऑन है मेरा, नहीं है, मिड यहाँ ले लिया, तो स्केल 3D करता हूँ और सेम इसका ऑपोजिट डायरेक्शन में कहीं मिलेगा तो मुझे मिलेगा ये रहा ऑपोजिट डायरेक्शन, राइट, ओके, यही है, राइट, यही है। मैं यहाँ पर रख देता हूँ, ठीक है। और इसके बाहर का जो है वो हमें नहीं चाहिए, ठीक है। अब मैं इसको क्या करता हूँ, स्टैंडर्ड में चलते हैं एंड सॉरी सरफेस प्लानर सरफेस, तो एक सरफेस बन गया हमारा। अब इन सारे चीज़ों को इसके ऊपर पुल कर देते हैं, लेकिन पुल करने के टाइम पे डिलीट इनपुट यस कर देना ताकि ये पूरे डिलीट हो जाए। तो सिलेक्ट किया एंड मैंने इसके ऊपर सरफेस सिलेक्ट किया एंड राइट क्लिक किया। तो देखिए हमारे पास मैं ग्रुप कर लेता हूँ, इतना ही बचा है। अब इस डिज़ाइन को, इस कर्व को इसके ऊपर आप फ्लो अलोंग सरफेस कर सकते हो। जैसे ये देखिए, इसको सिलेक्ट किया, फ्लो अलोंग सरफेस ये सिलेक्ट किया एंड uh, आप यहाँ पे क्लिक कर लीजिए। तो देखिए आ गया आपका पैटर्न इसके ऊपर। और मेरे पास यहाँ पर मेरे बने हुए हैं, सॉरी ओके सॉरी ये दूसरी जगह पे, राइट, तो यहाँ पर बना हुआ है, ठीक है। तो आप यहाँ पर आके मूव कर सकते हो, जैसे कि मैं इसको मूव यहाँ पर, ओके एक काम करते हैं हम लोग ये सारे पैटर्न को इसी के ऊपर फ्लो कर देते हैं, ठीक है। फ्लो अलोंग सरफेस, ये रहा सरफेस मेरा सोर्स और ये टारगेट। ओके, इसको एक बार के लिए अभी मैं हाइड कर देता हूँ और ये मेरा शो करता हूँ, तो ये मैं हाइड करता हूँ, देखिए, ठीक है। और आप इसके ऊपर आप <clears throat> पाइप कमांड से पाइप कर सकते हो। <clears throat> एक बार मैं रिबिल्ड करता हूँ इसको, मैं एक बार रिबिल्ड करने के टाइम पे थोड़ा सा ध्यान रखिए, थोड़े कम पॉइंट्स में करना, जैसे कि मैं फोर में करना की कोशिश करता हूँ, तो इस तरीके से हुआ है। तो इसको एक्सप्लोड करके कीजिए, explode and then rebuild four points, okay, ठीक है। आपको लग रहा है थोड़ा ज़्यादा करना है तो आप सेवन एट एट से करते हैं, ठीक है। अब आप पाइप दीजिए, आपका पाइप बहुत अच्छे से आ जाएगा। छोटा देते हैं, ठीक है, पॉइंट फाइव का, देख सकते हो इस तरीके से। ओके, हमारे पाइप जो देना है इसमें आपको कैप राउंड देना है, ओके एंड राइट क्लिक। तो देखिए इस तरीके से आपका, इस तरीके से आपका ये बन गया। मैं मशीन करके दिखा देता हूँ मैं आपको। ये देखिए इस तरीके से आपकी जाली बन गई। अब ये अंदर चाहिए बाहर चाहिए तो आपको उस तरीके से ऑफसेट को मेंटेन करके चलना पड़ेगा।
ओके, सो इस तरीके से आप इस पैटर्न्स को, ये इसमें बहुत सारे पैटर्न्स हैं, आप अलग-अलग पैटर्न्स बहुत सारे कर सकते हो। तो इस तरीके से आप इसको वर्किंग कर सकते हो, ठीक है। सो आई होप कि ये जो फर्स्ट वाला टूल है ये आप अच्छे से समझ गए होंगे installation का, और कैसे टूल बार इंपोर्ट करना है एंड, uh, किसी भी सरफेस के ऊपर जाली को कैसे डालना है, सरफेस को मैनिपुलेट कैसे करना है, अलग-अलग पैरामीटर्स किस तरीके से वर्क करते हैं इस टूल के अंदर, ये आपने अभी देख लिया इस वीडियो में। और अच्छे से समझ के और सारी चीज़ें करके एक बार कर लेना आप, और कुछ इशू रहेगा तो ही आप मुझे प्लीज़ करना, लेकिन वीडियो आप अच्छे से ज़रूर देख लेना। सो, दोस्तों ठीक है, हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट टूल में, नेक्स्ट जो हम लोगों का है इसके अंदर, इसके अंदर तो ये बहुत सिंपल हो जाएगा क्योंकि ये वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो गया है, लेकिन नेक्स्ट वीडियो जो होगा वो बहुत सिंपल और छोटा होगा क्योंकि ये जो जितनी भी चीज़ें हैं उसके अंदर रिपीट नहीं होगी। So thank you very much guys, और tools को यूज़ कीजिए, प्रॉब्लम्स बताइए ताकि मैं उसका सॉल्यूशन कर सकूं। प्लीज़ फिर से याद दिलाता हूँ, rhino 7 आपके लिए बहुत कन्वीनियंट रहेगा ये सब यूज़ करने के लिए। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।